जय हिंद दोस्तों। चलिए दोस्तों बात करते हैं एक और क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा I start from my home and go two kilometre straight. वो अपने घर से निकला और दो किलोमीटर स्ट्रेट गया एंड टर्न टूवर्ड्स राइट और राइट मुड़कर वन किलोमीटर गया and I turn again and towards my right and go one kilometre again मुड़कर वो राइट एक किलोमीटर गया। And if I am north west, वो कहता है कि North-west है from my home, then I in which direction did I go in the beginning. यानी कि एग्जामिनर ने क्या कहा कि उसके पास में ये एक डायरेक्शन था, इसमें मैंने लिया आपका ये East है, ये West लिया, ये North है और ये South है। अब वो कहता है कि वो किसी डायरेक्शन से निकला और जब फाइनली जब वो पहुंचा तो वो North-west की तरफ था। तो आपको जब इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे तो इस क्वेश्चन को ना सॉल्व करने के दो से तीन मेथड होते हैं, बट सबसे बेस्ट जो तरीका होता है वो आप ऑप्शन की हेल्प से अगर सॉल्व करेंगे तो ये सबसे आसानी से और इजीली सॉल्व हो जाएगा बिना कन्फ्यूजन के। तो हम लोग जो अभी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे वो ऑप्शन की हेल्प से ही सॉल्व करेंगे। देखिए मैंने यहाँ पर लिया कि उसका जो फेस है वो माना कि वो West की तरफ है। अगर वो उसका फेस West की तरफ है तो वो टर्न लेगा वहाँ से राइट, यानी राइट मतलब कि अगर West की तरफ फेस है तो उसका टर्न क्या होगा, अप जाएगा, और वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा, टू किलोमीटर करेगा। उसके बाद उसने राइट टर्न लिया, वन किलोमीटर गया, तो ये वन किलोमीटर के लिए उसे East की तरफ जाना पड़ेगा। फिर अब उसने फिर टर्न लिया राइट और वन किलोमीटर आया, इसका मतलब राइट टर्न लेके वो डाउन आएगा, डाउन आएगा, डाउन आएगा और वो यहाँ पर आकर रुक जाएगा। अब मैं उसे देखूंगा कि वो घर से किस डायरेक्शन में है, तो इस पॉइंट से जब मैं इसको देखूंगा तो वो मेरा कहीं ना कहीं North और West में आएगा। यानी कि जो एग्जामिनर ने कहा था कि भाई एट द एंड जो उसका फेस होना चाहिए वो North-west में होना चाहिए, तो यानी कि घर से वो North-west में ही होगा। तो अब एग्जामिनर ने पूछा कि स्टार्टिंग में वो किस डायरेक्शन में निकला होगा, तो सिंपल सी बात है, वो जो डायरेक्शन में निकला होगा वो डायरेक्शन West होगा, यानी कि ऑप्शन डी जो होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। जय हिंद, जय भारत।